फ्रेंड्स, आपके पास कोई भी bike, scooter या कार ऐसी है जिसका loan अभी चल रहा है, आप loan पे गाड़ी को खरीदते हो, आप loan पे गाड़ी को खरीदने की सोच रहे हो, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आपके लिए गुड न्यूज़ है। देखो, अक्सर ये हो जाता है कि जब हम अपनी गाड़ी का जो EMI है वो टाइम पे नहीं भर पाते हैं तो जो बैंक हो गए, जो प्राइवेट फाइनेंस कंपनी है, वो क्या करती है कि प्राइवेट एजेंट्स के थ्रू, जो प्राइवेट रिकवरी एजेंट होते हैं उनके थ्रू हमारी गाड़ियों को सीज कर लेते हैं। रोड पर अपनी गाड़ी को चला रहे हैं, वो लोग एकदम से आ जाते हैं और कहते हैं कि भाई आप loan डिफॉल्टर हो, आपने loan का EMI नहीं भरा है, आपकी गाड़ी सीज होगी। इस चक्कर में बहुत बार बहस हो जाता है, लड़ाई झगड़ा ये सब हो जाता है। तो उसको लेकर Patna High Court का एक जजमेंट आया है, तिरपन पेज का ये जजमेंट है। लेकिन आगे मैं आपको दो तीन मिनट में जो आपके मतलब की बात है, जो आपके काम की बात है, वो आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखना ताकि कोई भी अधूरी जानकारी आप लेकर नहीं चले जाओ, तो वीडियो को पूरा देखना। साथ ही आपके पास जो गाड़ी है वो आपने loan या फिर कैश किसमें लिया था, ये आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। और इस तरह के वीडियोस मैं अपलोड करते रहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। अब देखो, सबसे पहले मुद्दा तो ये है कि Patna High Court में बहुत से लोगों ने रीट जो हमारा पिटीशन है वो डाला। किस बात को लेकर? इस बात को लेकर कि उनकी गाड़ियों को सेम इसी तरह से जो प्राइवेट एजेंट होते हैं, जो मसल मैन होते हैं, जो गुंडे होते हैं, उनके द्वारा जो बैंक है, जो कंपनीज है फाइनेंस वाली, वो क्या कर ली, उन्होंने जब्त कर लिया। अब इसको लेकर Patna High Court के Justice Rajiv Ranjan Prasad जी का जो जजमेंट आया, उसमें उन्होंने ये कहा कि ये जो बैंक वाले, चाहे प्राइवेट बैंक हो, चाहे सरकारी बैंक हो, चाहे प्राइवेट फाइनेंस कंपनी हो, ये जो हमारे प्राइवेट रिकवरी एजेंट का, जो गूंस का, जो मसल मैन का यूज करके गाड़ियों को जब्त कर लेते हैं, ये बिल्कुल इलीगल है। इस जजमेंट में यह कहा गया है। उन्होंने कहा कि संविधान में जो हमारे नागरिकों को जीवन जीने का मौलिक अधिकार दिया गया है, जो rights to life and livelihood है, इसके खिलाफ ये कार्रवाई हो रही है जो कि पूरी तरह से इलीगल है। इस तरह के बैंक के ऊपर में, इस तरह के जो प्राइवेट फाइनेंस कंपनीज है उनके ऊपर में पचास हजार रुपए का फाइन भी लिखा है। साथ ही जो प्राइवेट जो हमारे रिकवरी एजेंट होते हैं उनके ऊपर में सर पुलिस को कहा गया है कि भाई इनके ऊपर में आप एफआईआर दर्ज करो, जो लीगल एक्शन है वो लो। ये बातें कही गई है, यानी कि बैंक इस तरह के किसी भी आदमी को जो रिकवरी एजेंट है उन्हें हायर करके आपकी गाड़ी अगर आपने EMI नहीं भरा है तो वो रिकवर नहीं कर सकते, उसका पोजीशन नहीं ले सकते, उन्हें जब्त नहीं कर सकते। इस जजमेंट में ये साफ साफ कहा गया है। अब यहाँ पे सवाल ये निकल कर आता है, तो क्या हम गाड़ी को खरीद ले और EMI नहीं भरेंगे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा? क्या हम मस्त अपनी गाड़ियों को चला पाएंगे रोड में? वेट, जजमेंट में इसको लेकर आगे जो कहा गया वो मैं आपको बता देता हूं। देखो, सुप्रीम कोर्ट का भी इसको लेकर काफी पहले, काफी सालों पहले ही एक जजमेंट आया था, उसके रेफरेंस में यहां पे यह कहा गया है कि भाई जो हमारे प्रोविजंस ऑफ सिक्योरिटाइजेशन है, इसके अंतर्गत जितने भी बैंक वाले हैं, जितने भी हमारे प्राइवेट फाइनेंस कंपनीज है जो कि loan पे गाड़ियों को देती है, वो खुद से बिना किसी प्राइवेट एजेंट को हायर किए हुए जो लीगल तरीका है सिक्योरिटाइजेशन का, उसके अंतर्गत अगर कोई loan डिफॉल्टर है, अगर EMI नहीं भरता, बैंक वाले खुद से उनका जो ऑफिशियल टीम है, जो ऑफिशियल स्टाफ है, उनके द्वारा ही इस तरह के loan डिफॉल्टर जो गाड़ी है उनका पोजीशन ले सकते हैं, उनको अपने अंडर में रख सकते हैं, उन्हें जब्त कर सकते हैं। ये उनके अंडर में आता है। तो ऐसा नहीं कि अगर आप EMI नहीं भरोगे तो आपकी गाड़ी जब्त नहीं होगी, जब्त होगी लेकिन अब वो क्या होगा कि डायरेक्ट बैंक के द्वारा, डायरेक्ट जो फाइनेंस कंपनी उनके द्वारा होगा। इस तरह से रोड रास्ते चलते हुए ऐसे ही चार पांच लोग एकदम से धमक जाए आपके सामने आ जाए और अपना पावर दिखाते हुए आपसे बहस करते हुए गाड़ियों को जब्त करके ले जाए, ऐसा नहीं होगा, ये इलीगल है। लेकिन ऑफिशियल टीम के द्वारा अगर ये किया जाता है तो वो लीगल है। ये एक बड़ा जजमेंट है। हालांकि ये Patna High Court के द्वारा आया, फिलहाल ये बिहार के लिए है, लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट का भी इसको लेकर ऑलरेडी बहुत सालों पहले ऑर्डर आ चुका है, जिसके बारे में जानकारी आपको नहीं होती है और आप क्या करते हैं कि आपको पता ही नहीं कि इस तरह का कोई नियम है कि नहीं है, तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया ताकि आप ये जान जाओ कि हाई कोर्ट का भी और सुप्रीम कोर्ट का भी इसको लेकर ऑर्डर है कि ये इस तरह से जो प्राइवेट रिकवरी एजेंट है उनके द्वारा गाड़ियों को जब्त करना इलीगल है। चलो उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.